ओम शांति। आज 23 फरवरी 2022 है और आज के अव्यक्त इशारों में बाबा हमें बाप समान और बाबा के समीप अनुभव करने के लिए इशारे दे रहे हैं। तो आज के अव्यक्त इशारों से हम यही स्वमान लेंगे कि मैं बाप समान आत्मा हूँ। आइए जानते हैं इस विषय पर आज के बाबा के Avyakt Ishare. बाप समान बनना है वह बाप के समीप जाना है तो अपवित्रता अर्थात काम महाशत्रु स्वप्न में भी वार ना करे। सदा भाई भाई की स्मृति सहज और स्वतः स्वरूप में हो। आत्मा के असली गुण स्वरूप और शक्ति स्वरूप स्थिति से नीचे नहीं आओ। तो आज बाबा ने हमें तीन स्मृतियों के बारे में बताया। पहली स्मृति है मैं आत्मा भाई भाई हूँ। दूसरी स्मृति है मैं आत्मा सर्वगुण स्वरूप हूँ। और तीसरी है मैं आत्मा सर्वशक्तियों का स्वरूप हूँ। बाबा ने कहा जितना हम इस इस स्टेज पे रहेंगे, इन तीनों स्मृतियों के तख्त पर बैठे हुए होंगे, उतना ही हम बाबा के समीप और बाप समान बन सकते हैं। और इन चीज़ों से, इन स्मृतियों से, इस तख्त से नीचे आना अर्थात बाप जो सर्वश्रेष्ठ है उससे दूर हो जाना। तो जैसे कि हम देखते हैं सरकार के अंदर भी या कोई राज्य दरबार के अंदर भी या कोई क्लास में भी, बच्चा या कोई भी अधिकारी हो या कोई भी मंत्री हो, वो अपनी फिक्स्ड सीट पर ही बैठता है। तो ये सीट उसकी फिक्स कैसे होती है? उसकी काबिलियत से, उसकी स्टेज से, उसके कर्तव्यों से। बाबा साकार तो है नहीं, लेकिन निराकार के समीप जाने का अर्थ क्या है? निराकार से हम उतना ही समीप हो सकते हैं जितना हम उनके क्वालिटीज़ में समीप हैं, हम उनके कर्तव्यों में समीप हैं। तो शिव बाबा जो निराकार है, जितना हमारी बुद्धि निराकारी अवस्था में रहेगी, अर्थात हम स्वयं को आत्मा समझ के सबको भाई भाई की दृष्टि से देखेंगे, उतना ही हम संकल्पों से, स्मृति से बाबा के समीप हैं। दूसरा, जो गुण बाबा में है और जो गुण बाबा हमें देने आते हैं, जितना ज़्यादा हम उन गुणों के स्वरूप में रहते हैं या बाबा से निरंतर उन गुणों की अनुभूति करते हैं, उतना ही हम बाबा के समीप रह सकते हैं। और इसी प्रकार से शक्तियों का भी है।
तो बाप समान बनने के लिए हमें इन तीनों ही स्मृतियों को अपने अंदर पक्का करना है। जैसे क्लास के अंदर जब खाली बेंचेस होती हैं, बच्चे आते हैं तो या तो अपनी निर्धारित सीट पर बैठते हैं और नहीं तो आप देखेंगे कोई होते हैं जो हमेशा बैक बेंचर्स पीछे बैठना ही पसंद करते हैं, और कोई बच्चे होते हैं जो हमेशा टीचर के सम्मुख बैठना ही पसंद करते हैं। क्यों? क्योंकि जो सम्मुख बैठ रहा है उसे कॉन्फिडेंस है कि मैं हमेशा टीचर की नज़रों में रहूँगा और कोई गलत कर्म नहीं करूँगा, इसलिए मैं सेफ हूँ, मैं आगे बैठ सकता हूँ। और जिससे अपनी काबिलियत पे शक होता है या जो अपने आप को उतना उत्तम ही नहीं मानते, वो अपने आप ही पीछे बैठते हैं। तो यहाँ हम सुप्रीम टीचर के सम्मुख तभी बैठ सकते हैं जब हम उस स्मृति में होंगे और जब हम अपने आप को बाप समान अनुभव करेंगे। ओम शांति।